सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित कुमार इसी कोचिंग संस्थान के कक्षा ग्यारह के साइंस का छात्र हूँ। आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं देशभक्ति तथा राष्ट्र निर्माण पर अपने विचार को रख रहा हूँ। हमारे विचारों में कहीं कोई त्रुटि हो तो मान्यवर, हम क्रमबद्ध तरीकों से आगे बढ़े तो सबसे पहले यह जाना जाए कि देशभक्ति क्या है। देश के प्रति समर्पण की भावना, त्याग और बलिदान की भावना, राष्ट्र का निर्माण करने की भावना देशभक्ति है। यह भावना अलग देश काल और परिस्थितियों में अलग अलग तरीकाओं से परिभाषित करना पड़ता है। आज मैं कुछ उदाहरणों से अपनी बात स्पष्ट करूंगा। प्राचीन भारत में प्रत्येक युवा जब चंद्रगुप्त मौर्य, महाराणा प्रताप के प्यार में रहे समक्ष हिम शिखर, तुम्हारा प्रण उठे निखर, भले ही जाए जान बिखर, रुको नहीं झुको नहीं, बढ़े चलो बढ़े चलो, आवाज़ को सुनकर अंग्रेजी ताकतों से भिड़ने के लिए एकत्रित हो जाता था, तो वह अपने देशभक्ति को साबित कर रहा होता था, क्योंकि उस दौर में देशभक्ति की कटौती बही थी। फिर जब हम फिरंगियों के फेर में फंस गए तो रंग दे बसंती चोला के एक आवाज़ पर पूरे टोले टोले उमड़ आते थे और उसके वंदे मातरम के नारों से उसके खून में आने वाला पाँच पाँच डिग्री का उफान अंग्रेजी शासन के जड़ों को हिला कर रख देता था और लोग मर जाते थे, तो वह भी अपनी देशभक्ति को साबित कर रहे होते थे, क्योंकि उस दौर में देशभक्ति की कटौती बही थी। उसके बाद इकहत्तर के युद्ध में अपने सुहागों को गंवा देने वाली महिला, जब घर के हालात यह हो जाते थे कि सुख भरपूर गया, मांग का सिंदूर गया, नन्हे नौनिहालों की लंगोटियां चली गई, बाप की दवाई गई, भाई की पढ़ाई गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, ऐसा विस्फोट हुआ जिस्म का पता ही नहीं, पूरे जिस्म की बोटियां ही चली गई। आपके लिए तो बस एक आदमी मरा है साहब, किंतु उसके घर की रोटियां चली गई। वाले हालात पैदा हो जाने के बाद भी माँ अपने बेटे को निन्यानवे के युद्ध में सरहद पर दुश्मनों की धज्जियां उड़ाने के लिए भेज देती थी और उसे खत लिखा करती थी कि अम्मा ने खत लिखा है चाव से, पुत्र ना मेरा दूध लजाना, एक इंच पीछे मत हटना, चाहे इंच इंच कट जाना। और खत के अंतिम पंक्ति में लिखती थी कि यह केवल खत नहीं लाडले, घर भर का संदेश समझ, एक एक अक्षर के पीछे अपना पूरा देश समझ। तो माताएं, बेटे और पूरा परिवार अपने देशभक्ति को साबित कर रहा होता था, क्योंकि उस दौर में देशभक्ति की कटौती बही थी।
और बेटा भी अपनी फर्ज को निभाता था। बेटा माँ से कहता था, माँ तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, देख उसकी वीरता को शत्रु भी कायल हुआ है। रक्त की होली रचाकर मैं प्रलयकाल दिख रहा हूँ, माँ उसी शोणित से तुमको पत्र अंतिम लिख रहा हूँ। युद्ध भीषण था मगर ना एक इंच पीछे हटा हूँ, माँ तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूँ, माँ मैं आज इंचों में कटा हूँ। इन उदाहरणों से इतना तो तय है कि पहले की देशभक्ति कठिन हुआ करती थी। तब देश मर जाने को कहता था, तब देश भिड़ जाने को कहता था, तब देश फांसी चढ़ जाने को कहता था। लेकिन आज देश मर जाने को, मिट जाने को नहीं कहता। मेरे विचारों में आज आप अपनी देशभक्ति को बड़े ही सरल ढंग से साबित कर सकते हैं। इतना भी सरल नहीं कि फेसबुक और व्हाट्सएप में डीपी को तीन रंगों में रंगकर अपने आप को जिम्मेदारी से मुक्त मान ले। आज के युवा पीढ़ी को ना जाने किसकी नज़र लग गई। बेहद अफसोस होता है कि जब दिल्ली हाई कोर्ट की जस्टिस प्रतिभा रानी एक मुकदमे के दौरान कहती है कि छात्रों में इन्फेक्शन फैल रहा है, रोकने के लिए ऑपरेशन जरूरी है। यह टिप्पणी आज के युवा की दिशा और दशा दोनों बताने के लिए काफ़ी है। अब बात आती है राष्ट्र निर्माण की। राष्ट्र निर्माण राष्ट्र की उन्नति की दिशा में चलने वाली एक क्रिया है। जब जब यह प्रश्न उठता है कि राष्ट्र निर्माण कैसे है हो, तो मुझे एक बहुचर्चित प्रसंग याद चले आता है कि एक छोटा बच्चा अपने पिता को परेशान कर रहा था, तो पिता ने उसका ध्यान कहीं दूसरी ओर लगाने के लिए भारत के फटे हुए कुछ नक्शे दिए और उन्हें कहा, बेटा इसे जोड़कर देश बनाकर ले आओ। पिताजी ने सोचा बच्चा इसमें दिमाग लगाएगा, काफ़ी समय लगेगा, लेकिन बेटा दो मिनट में नक्शा तैयार करके ले आया। तो पिता हैरान हो गए और उसने पूछा, तुम इसे इतना जल्दी कैसे बना लिया? तो बेटे ने जो जवाब दिया वही राष्ट्र निर्माण की आधारशिला है। बेटे ने कहा कि पिताजी, नक्शे के दूसरी तरफ इंसान बना हुआ था, मैंने इंसान को बनाया, हिंदुस्तान अपने आप बन गया। आज इस प्रसंग के भाव को साकार करने की आवश्यकता है। प्रत्येक व्यक्ति अपने चरित्र का निर्माण करे, राष्ट्र निर्माण अपने आप हो जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।